तो hello friends and welcome back to the InvesTrader. तो जैसे कि आपने आ, वीडियो का टाइटल देख ही लिया होगा, तो इस आ, तो सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि Banknifty का फाइव फाइव रूल क्या होता है, ठीक है। अब फाइव फाइव यानी क्या होता है कि five support and five resistance का हम यहाँ पे रूल रखेंगे, ठीक है। सो हम डेली बेसिस पे हम क्या करेंगे, Banknifty में कुछ सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हम ड्रॉ करके रखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से हम यहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करने वाले। तो सबसे पहले देखिएगा, देखो मैं इस चार्ट को थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ इस तरीके से, सो that हमें एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करने में थोड़ी आसानी हो जाए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे देखो सबसे पहले जो रेजिस्ट, अब देखो ये प्रीवियस कैंडल है, ठीक है। तो हमें इसको डेली बेसिस पे करना है, ठीक है। तो ये हो गई लास्ट ट्रेडिंग डे की, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले इसका जो है क्लोजिंग इसकी मार्क कर देंगे हम, ठीक है। इसकी क्लोजिंग आ रही करीब यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसका क्लोजिंग का मैं कुछ अलग कलर देता हूँ, ठीक है। उसको मैं पिंक कलर देता हूँ। देखो मैंने इसको यहाँ पे कलर दिया है, ठीक है। सो उसके ऊपर हम क्या करेंगे, क्लोजिंग के ऊपर हम five support sorry five resistance हम उसमें ड्रॉ करेंगे, ठीक है। सो सबसे पहले जो आता है हमारा रेजिस्टेंस वो आता है देखो इस तरीके से, यानी यहाँ तक आता है। उसको मैं कलर देता हूँ ग्रीन, ठीक है। आप चाहे तो उसको ब्लू भी दे सकते हो, तो चलो हम इसको ब्लू कलर देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस आता है वो करीब उसी कैंडल का जो वीक उसने हाई लगाया था करीब उसके आसपास। फिर तीसरा आता है यहाँ पर, ठीक है। अब हम इसको काउंट नहीं करेंगे, क्यों? अब देखो इसको काउंट ना करने का रीज़न क्या है, देखो इसने एक बहुत बड़ी वीक बनाई थी एंड इमीडिएटली उसके आसपास एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो इसको हम ज़्यादा सिग्निफिकेंस, तो इसका जो सिग्निफिकेंस ज़्यादा रहेगा then this, ठीक है। आप चाहे तो इसमें क्या कर सकते हो, एक छोटी सी लाइन इसके लिए भी आप ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, लेकिन इंटरडे के हिसाब से। फिर देखो वन टू थ्री एंड उसके बाद हम यहाँ पे एक ड्रॉ करेंगे, ये रहेगा हमारा फोर्थ। अब मैंने यहाँ पे नहीं लिया, क्यों? क्योंकि ये प्रीवियस कैंडल इसका आ, इसके बाद ये प्रीवियस कैंडल, ठीक है। सो इसके बाद मार्केट कहाँ पे जाएगा, सीधा यहीं तक जाएगा, क्यों? क्योंकि उसके बाद हमें एक रेजिस्टेंस यही के आस, इसी आसपास फेस करना को दिख रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे हो गया हमारा one two three four and एक फिफ्थ आएगा, ठीक है। अब देखो मैंने फिफ्थ कहाँ पे लिया है, इसके आसपास, क्यों? देखो इसकी यहाँ पे ओपनिंग प्राइस भी थी एंड जो नेक्स्ट वो उसका जो नेक्स्ट कैंडल है उसका लो लो भी इसके आसपास लगा था, ठीक है। सो एक हमारे इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा। तो देखो क्लोजिंग के ऊपर हमने फाइव रेजिस्टेंस ड्रॉ किए, अब हम क्लोजिंग के नीचे फाइव सपोर्ट भी ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो देखो इसके नीचे फर्स्ट सपोर्ट आता है हमारा, यहाँ पर आता है, इसको मैं क्या करता हूँ ब्लैक कलर दे देता हूँ, ठीक है। सो that ये हमारा हो गया सपोर्ट। फिर जो नेक्स्ट सपोर्ट आता है हमारा, देखो इस कैंडल के, ठीक है, इस कैंडल का जो ओपन था उसके आसपास हमारा सेकंड आ गया है। फिर इसी कैंडल का जो क्लोज था उसके नीचे हमारा थर्ड, ठीक है। फिर देखो इस कैंडल का हम लेंगे फोर्थ, या फिर आप इसका भी ले सकते हो, ठीक है। लेकिन देखो इस thirty thousand seven seventy seventy से लेकर अगर मार्केट नीचे गिरेगा तो कहीं ना कहीं तो ये थोड़ा सपोर्ट लेगा, ठीक है। सो हमें बहुत बड़ा सपोर्ट भी नहीं देखना है, नियरेस्ट वाला ही देखना है, ठीक है। सो हम इसको लेंगे, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर, तो हम इसको क्या करेंगे, आप थोड़ा सा छोटा कर देंगे एंड फिर यहाँ पे ढूंढेंगे कि उसके बाद मार्केट में एक नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पे आता है, ठीक है। देखो यहाँ पर हमने एक सपोर्ट ले लिया, ठीक है। सो इसी कैंडल के लो के आसपास हमारा ये होगा, ठीक है। उसके बाद हम जाएंगे, देखो ये जो चीज़ें मैंने ड्रॉ करी है first support and first resistance, वो रहेगी हमारी डेली टाइम फ्रेम में। फिर उसके बाद हम, हम जाएंगे वन आवर के टाइम फ्रेम में, ठीक है। तो देखो वन आवर के टाइम फ्रेम में हमें क्या समझना है, देखो सबसे पहले तो हमें कैंडल समझना है, ठीक है। तो देखो जो सपोर्ट हमने रेजिस्टेंस ड्रॉ किए उसके हिसाब से हमें यहाँ पे क्या देखना है, ठीक है। अब देखो प्रीवियस हमें थोड़ी हिस्ट्री भी चेक करनी है, ठीक है। अब देखो अगर मार्केट मान लो कल यहाँ पे खुलता है, इसको थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूँ, ठीक है, तो दैट आपको समझने में थोड़ी आसानी रहेगी। देखो मान लो मार्केट कल यहाँ पे खुलता है, ठीक है, ये जो पिंक लाइन है एंड एक ब्लैक लाइन, मान लो मार्केट कल इसी के नीचे खुलता है, ठीक है, इसी के बीच में खुलता है, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, अगर मार्केट इसको क्रॉस करेगा, ठीक है, ये पिंक लाइन को क्रॉस करेगा तो फिर मार्केट कहाँ पे जाएगा, यहाँ पे जाएगा, ठीक है। यानी इसकी पिंक लाइन का जो वैल्यू देखो क्या है, thirty one thousand one hundred fifteen, ठीक है। सो तो इकतीस हज़ार एक सौ पंद्रह से मार्केट कहाँ पे जाएगा, दो सौ दस तक जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि थोड़ी हिस्ट्री देखो, जब यहाँ से भी मार्केट ने इसको ब्रेक किया था तब मार्केट कहाँ पे गया था, इसके ऊपर तक गया था, ठीक है, एंड यहाँ तक भी मार्केट एक बार गया था, ठीक है। यानी अगर thirty one thousand one fifteen के ऊपर मार्केट जाएगा तो इसका फर्स्ट टारगेट ये रहेगा, ठीक है, एंड उसके बाद मार्केट यहाँ तक जाएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की थ्योरी के अनुसार, ठीक है। हम बाकी चीज़ें भी यहाँ पे देखने वाले हैं। मान लो अगर मार्केट नीचे जाता है, ठीक है, यहाँ से मार्केट नीचे गिरता है तो thirty thousand nine ninety two के नीचे अगर मार्केट जाता है तो फिर मार्केट इमीडिएटली इसी के आसपास आएगा। क्यों? हिस्ट्री देखो, जब भी मार्केट नीचे से इस लाइन को ब्रेक करता है एंड इसके अगर इसको ब्रेक करता है तो फिर मार्केट इस लाइन को ज़रूर टच करता है। यहाँ पर भी देखो, जब मार्केट यहाँ से गिरा था तो इसको मार्केट ने ज़रूर टच किया था। यहाँ से भी देखोगे आप तो मार्केट जब यहाँ से ऊपर गया था तो यहाँ से मार्केट इमीडिएटली ऊपर गया था, ठीक है। यानी जनरली हमें यहाँ पे हिस्ट्री क्या देखने को मिली है कि जब भी मार्केट इस लेवल को ब्रेक करता है तो ये लेवल ज़रूर आता है, ठीक है। एंड अगर ये लेवल ब्रेक करता है तो ये लेवल भी ज़रूर आता है, ठीक है। अब ये एक बड़ी कैंडल हो गई एंड ये एक बड़ी कैंडल हो गई, ठीक है। तो यहाँ से तो यहाँ से हम एक व्यू बना सकते हैं कि अगर ये कैंडल ब्रेक होती है तो फिर ये टारगेट पक्का आता ही है, ठीक है। अभी हंड्रेड परसेंट नहीं है, ठीक है, इस हंड्रेड परसेंट कोई किसी चीज़ की गारंटी नहीं, मार्केट में हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं रहता, लेकिन हमने इस तरीके से अपना व्यू बिल्ड किया, ठीक है। देखो अगर यहाँ पे अगर हमें हिस्ट्री देखने को मिल रही है तो फिर हम क्या कर सकते हैं, एटी परसेंट के हम एटी परसेंट हम मान के चल सकते हैं कि हाँ इस तरीके से कल मार्केट में एक सिनेरियो हो सकता है। कब? जब मार्केट इन दोनों कैंडल के नीचे ओपन हो जाए, ठीक है, सॉरी इन दोनों के बीच में ओपन हो जाए। तो इस तरीके से आप अपना व्यू बिल्ड कर सकते हो, ठीक है। आप चाहे तो इसके बाद देखो वन मिनट फिर वन आवर में आपको क्या करना है, फिर आपको और कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे ड्रॉ करने हैं। लाइक देखो यहाँ पे कुछ ट्रेंड लाइन भी बन सकती है, लाइक इस तरीके से देखो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन सकती है, इसको भी आप कुछ कलर दे दीजिए, ठीक है। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, थोड़ी और हिस्ट्री चेक कर सकते हो, लाइक इस तरीके से अगर आप यहाँ पे कुछ ड्रॉ करना चाहो, ठीक है, कुछ इस तरीके से भी आप इसमें ड्रॉ कर सकते हो।
लाइक देखो इस तरीके से मैंने एक यहाँ पे रेट ड्रॉ कर दिया, ठीक है। शायद आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हो, लेकिन फर्स्ट हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें five support and five resistance का जो रूल है उसको फॉलो करना है, ठीक है। यानी वो चीज़ें हमें यहाँ पे ड्रॉ करनी ही है ऑन डेली बेसिस, ठीक है। मैं खुद ही एक चीज़ें करता हूँ एंड इसके रिजल्ट आप यकीन नहीं मानोगे, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट इसके आते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो हम यहाँ पे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें हम यहाँ पे करते नहीं, ठीक है। कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हम यहाँ पे करते नहीं, जितना इसको हम सिंपल रख सकते हैं उतना मैं यहाँ पे रखता हूँ। एंड जो सेटअप मैंने दिए उसको अगर आप फॉलो करोगे तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप प्रॉफिट में ही एंड करोगे, ठीक है। आपको जो दिन है आप most of the time profit में ही एग्जिट करोगे। मैं एक फिर भाई, फिर एक बार आपको समझा देता हूँ। देखो अगर मान लो मार्केट इस ट्रेंड लाइन के सॉरी इस सपोर्ट लाइन के नीचे अगर ट्रेड करना शुरू कर देता है तो फिर क्या होगा, ऐसे मार्केट या हाँ, इस अगर 992 से नीचे आएगा तो फिर एक बार मार्केट thirty thousand eight hundred nine ninety eight को ज़रूर टच करेगा। क्यों? देखो ये कैंडल भी देखो, ये तो करीब यहाँ से गिरी थी एंड जब इसके नीचे गई तो फिर इसने भी एक बार इसको टच किया था। ये कैंडल भी देखो, ये वाली, इसने भी इसको एक बार टच किया था, यानी जब भी इसके नीचे गिरता है तो फिर इसको ज़रूर टच करता है। सिमिलरली ये कैंडल ना जब इसके इस लाइन के ऊपर जाती है तो फिर इसको ज़रूर टच करता है, ठीक है। यानी दो ये दो जो लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सिमिलरली अगर आप यहाँ पर भी देखोगे तो जब भी मार्केट इस लेवल से नीचे गिरता है तो फिर इसको ज़रूर टच करता है, यानी ये ये लेवल हमारी इंपॉर्टेंट हो गई, ठीक है। सो आप यहाँ पे मान सकते हो कि ये जो पॉइंट है यहाँ से करीब नब्बे पॉइंट आपके फिक्स हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको एक मार्केट में व्यू बिल्ड करना है एंड ये बहुत अच्छी तरीके से काम करता है मार्केट में। सिमिलरली अगर देखो मार्केट ये लेवल को ब्रेक करता है तो इसकी भी हिस्ट्री देख लो क्या होता है। देखो अगर मार्केट ऐसे नीचे गिरता है तो फिर कहाँ पे आता है, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे देखो मार्केट, देखो एक्चुअली मार्केट यहाँ से गिरा था, ठीक है। लेकिन अगर इसके नीचे से देखेंगे तो देखो एक ये कैंडल एक हमें हिस्ट्री की देखने को मिलती है इसकी, यानी ये लेवल भी मार्केट ऑलमोस्ट कंप्लीट करता है एंड इसको अगर हम देखेंगे तो ये भी इसको कंप्लीट करता है, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा और हिस्ट्री चेक करेंगे, थोड़ा पीछे जाओ, देखो जैसे कि मैंने ये लेवल बताया था, इस लेवल के नीचे अगर जाता है, देखो यहाँ पर भी देखो मार्केट यहाँ से आया था, जब इसके नीचे गया तो फिर इसने इसको टच किया। यहाँ पे भी देखो जब मार्केट यहाँ से ऊपर गया तो इसने इसको टच किया, ठीक है। एंड इसको भी अगर देखेंगे तो मार्केट हम यहाँ पे एक्यूरेसी सॉरी हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि 80 परसेंट ऑफ द टाइम क्या हो रहा है, मार्केट जब भी इस लेवल के आसपास आता है तो ये लेवल ज़रूर दिखाता है ये हमें, ठीक है। यानी ये मार्केट इसके नीचे आएगा तो फिर ये ये जो टारगेट है हमारा वो कंप्लीट हो ही जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसमें व्यू बिल्ड करते हैं, तो इस तरीके से मार्केट काम करता है, ठीक है। अब मान लो मार्केट इन दो लेवल के बीच ओपन ना होके यहाँ पर ओपन होता है, ठीक है। मान लो आप मार्केट यहाँ पे ओपन होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इमीडिएट मार्केट में ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। मार्केट को क्या करना है, थोड़ा उसको एक थोड़ा सा कंसोलिडेशन करने दो, ठीक है। मार्केट इमीडिएटली अगर तेज़ी से फॉल होता है तो फिर हमें वहाँ पर ना तो हमारी वहाँ पे एंट्री बनती है ना एग्जिट बनती है। क्यों? देखो जब भी आप ट्रेड लो तो फिर उसके ट्रेड लेने से पहले आपका टारगेट फिक्स होना चाहिए एंड स्टॉप लॉस भी फिक्स होना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही बस आपको दिख गया इसलिए आप ट्रेड में उसमें एंट्री नहीं करोगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर अगर मार्केट यहाँ से अगर नीचे गिरेगा, ठीक है, अब देखो हम क्या करेंगे, अगर मार्केट इन दोनों लाइन के बीच में ओपन होता है, ठीक है, यानी thirty thousand eight hundred and ninety eight and thirty thousand seven hundred eighty five के बीच अगर ओपन होता है एंड उसके बाद अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है, ठीक है, ये एक्चुअली वन आवर का है, ठीक है, मैं क्या करूँगा इसको अब पंद्रह मिनट में लेके जाऊँगा। देखो मैंने इसको अब क्या किया, बड़ा कर दिया, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे क्या होता है, जब मार्केट यहाँ पे ओपन हो गया, ठीक है, उसके बाद अगर मार्केट यहाँ पे गिरेगा तो मार्केट नीचे कहाँ तक आ सकता है, तो हम थोड़ी हिस्ट्री चेक कर लेते हैं। देखो अगर मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा तो ये एक लेवल हमारा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, यानी 785 से गिरेगा तो फिर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है, फर्स्ट सपोर्ट जाएगा, यानी फर्स्ट टारगेट जो रहेगा उसका वो रहेगा करीब थर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास, ठीक है। सेवन हंड्रेड के बाद देखो मार्केट ने कहाँ पे सपोर्ट ले रहा है कंटिन्यू, ठीक है, सो ये एक लेवल आ जाता है, ठीक है। यहाँ पे इसको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ आपको। देखो अगर मार्केट सेवन हंड्रेड से सॉरी सेवन एटी फाइव से नीचे गिरता है फिर मार्केट सेवन हंड्रेड एटी फाइव से अगर मार्केट नीचे गिरेगा तो फिर वो कहाँ पे रुकेगा पहले बार, वो डायरेक्टली सेवन एटी फाइव से फाइव ट्वेंटी वन तक नहीं आएगा, ठीक है। उसके उसके लिए भी हमें बीच के कुछ थोड़े टारगेट निकालने पड़ेंगे, ठीक है। देखो मार्केट कहाँ पे टारगेट सॉरी कहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, इसके आसपास देखो इसका एक क्लोजिंग था यहाँ पे, ठीक है, इस कैंडल के यहाँ पे क्लोजिंग था, उसका ओपनिंग था, ठीक है। एंड उसके बाद देखो मार्केट ने बार बार इस आ, ये ये लाइन को इस बार बार तो रिस्पेक्ट किया, ठीक है, यानी यहाँ पर भी एक मार्केट एक बार सपोर्ट ले सकता है, ठीक है। सो अगर मार्केट 785 से यहाँ पे गिरता है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे इसको इस तरीके से आप चाहे तो इसकी लो भी कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है, या फिर देखो यहाँ पे एक बड़ी कैंडल की क्लोजिंग थी एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस कैंडल ने भी यहाँ पे सपोर्ट लिया है एंड यहाँ पे एक तीन चार सपोर्ट ऑलरेडी यहाँ पे बन चुके हैं, ठीक है। यानी सेवन एटी फाइव से अगर मार्केट गिरेगा तो वो सीधा कहाँ पे आएगा, थर्टी थाउजेंड सेवन फाइव, ठीक है। इस तरीके से आप इंडेक्स में टारगेट सेट कर सकते हो, ठीक है। तो जब तक कि आपके टारगेट यहाँ पे क्लियर ना हो आपको बैंकनिफ्टी में एंटर करना ही नहीं है, ठीक है। मैंने जो सेटअप दिया है, अगर मान लो यहाँ पे आपको सपोर्ट यहाँ पे मिल गया, ठीक है, एंड सपोर्ट के साथ अगर आपको जो मैंने सेटअप दिए है उसके साथ भी अगर आपको कंफर्मेशन मिलता है तो फिर आप बैंकनिफ्टी में एंटर कर सकते हो, ठीक है। आप मोस्ट ऑफ the time आप गलती क्या करते हो, आपके ना तो टारगेट फिक्स होते हैं ना कोई वहाँ पे एंट्री पॉइंट होता है, बस आपको लगता है मार्केट ऐसे ऊपर जाएगा, आप उसको इमीडिएटली बाय कर लेते हो, ठीक है। तो ये ये बात हमेशा याद रखना, जब तक कि आपको मार्केट में या स्पेशली अगर बैंकनिफ्टी की बात करेंगे तो जब तक कि आपको कोई यहाँ पे पैटर्न नहीं दिखता है, मार्केट ऊपर या नीचे जाने के कोई चांसेस नहीं लग रहे, या फिर आपका ना कोई टारगेट यहाँ पे फिक्स हो, तब तक आपको मार्केट में एंटर करना ही नहीं है, ठीक है। तो जब तक आपके टारगेट फिक्स हो, जब आपका टारगेट फिक्स हो, आपका स्टॉप लॉस क्लियर हो, तभी आपको मार्केट में एंटर करना है, ठीक है। So most of the time आपको 80% ऑफ द टाइम आपको इंडेक्स का चार्ट फॉलो करना है, ठीक है। स्पॉट चार्ट आप उसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। कभी कभी हम ऑप्शन का चार्ट भी फॉलो करते हैं, सो वो भी मैंने आपको सिखा दिया है, लेकिन एक्सपायरी के दिन एंड वेडनेसडे के दिन कुछ चीज़ें होती है वहाँ पे ऑप्शन के चार्ट में, वो भी मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। सो देखो अगर market thirty thousand seven eighty five से नीचे गिरेगा तो वो पहले कहाँ पे आएगा, thirty thousand seven hundred and five के आसपास, ठीक है। तो सेवन ज़ीरो फाइव के नीचे अगर मार्केट गिरता है तो वो कहाँ पे आएगा, उसको भी हम चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ पे मार्केट बार बार सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, ठीक है। ऊपर से आता हो तो यहाँ पे सपोर्ट फेस करता है एंड नीचे से आता है तो फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करता है, ठीक है। सो इसके आसपास मार्केट आ सकता है, ठीक है। एंड उसके बाद अगर गिरेगा तो फिर हम क्या करेंगे, सीधा उसको सीधा इसी लाइन के आसपास आएगा, ठीक है। या फिर हम इसको भी एक लाइन मार्क कर सकते हैं, ठीक है। तो सेवन एटी फाइव से मार्केट मार्केट नीचे गिरा है तो ये होगा आपका first target, second target and third target, ठीक है। सो इनिशियली आप क्या कीजिएगा, ऐसे छोटे छोटे टारगेट मार्केट में फिक्स कीजिए एंड उसके बाद आप मार्केट में ट्रेड करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। एंड एक बार अगर आप मार्केट में पाँच लॉट से ज़्यादा आप देखो यहाँ पर अगर अगर आप प्रॉफिटेबल होते हो तभी जाके आप क्या कर सकते हो, बड़े लॉट में ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। आप क्या करते हो, आप जैसी मार्केट में एंटर करते हो आप इमीडिएटली आप पाँच लॉट छः लॉट से मार्केट में काम करना शुरू कर देते हो, ठीक है। तो उस तरीके से आपको करना नहीं है, आपको छोटे छोटे टारगेट से ट्रेड करना है, छोटे क्वांटिटी से ट्रेड करना है। एक बार आपका कॉन्फिडेंस आ जाए, आपको आपके सेटअप आपके हिसाब से चलने लगेंगे, तो फिर आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आपकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। एंड देखिएगा मिनिमम आप जब तक दो लॉट में काम करना शुरू कर नहीं देते तब तक आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन नहीं सकते, ठीक है। अब देखो एक लॉट में भी आप प्रॉफिट अच्छा खासा कमा सकते हो, लेकिन अगर आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक का अगर आपको प्रॉफिट कमाना है तो फिर आपको मिनिमम दो लॉट में ट्रेड करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे फर्स्ट टारगेट आपकी हिट हो जाता है, आप क्या कर सकते हो, आप क्या कर सकते हो, आप क्या आप यहाँ पे एक लॉट यहाँ पे बुक कर दिया, बाकी दूसरे को आपने trailing stop trailing stop loss के तौर पर आप उसको कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। लेकिन वो कब, जब 45 मिनट का ट्रेंड आपके फेवर में हो, 15 मिनट का स्टॉकेस्टिक आपके फेवर में हो, तब आप वहाँ पे उसको ट्रेल कर सकते हो, ठीक है। या फिर आपका जो वन मिनट का सेटअप है वो भी मैंने आपको दिया था, अगर वो सारे सेटअप आपके हिसाब से चल रहे हैं तो फिर आप इसको इस तरीके से ट्रेल कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आप सिर्फ पंद्रह मिनट में ट्रेड कर रहे हो, एम एस सी डी आपके फेवर में नहीं है, तो फिर आप क्या करोगे, यहाँ से अगर आप दो लॉट लेते हो तो फिर आप इमीडिएटली यहाँ पे अपने दोनों लॉट या इस तरीके से आप बुक कर सकते हो, ठीक है। सो, देखो इसको आप बहुत अच्छी तरीके से इसको फॉलो करना है आपको एंड इसी यही चार्ट को आपको लाइव मार्केट में भी यूज़ करना है, ठीक है। तो मैंने क्या क्या सीखा आपको, तो डेली सबसे पहले क्या करना है, डेली चार्ट में जाना है, वहाँ पे आपको फाइव सपोर्ट मार्क करने हैं, फाइव रेजिस्टेंस मार्क करना है, ठीक है। ये चीज़ें अगर आप फॉलो करते हो तो आप फिर आपको बहुत अच्छी तरीके से मार्केट में पैसा कमा सकते हो आप, एंड ये बहुत प्रॉफिटेबल चीज़ है, ठीक है। तो वन डेली चार्ट में आपको five support and five resistance draw करना है, फिर उसके बाद वन आवर में आपको देखना है कहाँ पे ट्रेंड लाइन बन रही है एंड कहाँ पे कोई चैनल बन रहा है या फिर कोई पैटर्न आपको नज़र आ रहा है, फिर वो आपको ड्रॉ करना है। फिर उसके बाद पंद्रह मिनट में आइएगा, ठीक है। पंद्रह मिनट में क्या दिख रहा है आप उसको भी आप यहाँ पे मार्क कर सकते हो। फिर पंद्रह मिनट के बाद आप फाइव मिनट में भी जा सकते हो, ठीक है।
तो इस तरीके से आपको यहाँ पे आ, कुछ चीज़ें जो वहाँ पे मार्क करेंगे। जैसे देखो फाइव मिनट में मुझे यहाँ पे क्या नज़र आ रहा है, मुझे यहाँ पे एक, मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से एक ड्रॉ कर सकता हूँ, ठीक है। देखो ये क्या हो गया है, अब ये मैंने end of the day analysis में ऐड कर दिया, ठीक है। यानी अगर देखो मार्केट कल इन दोनों के बीच में ओपन होता है एंड अगर यहाँ से ऊपर जाता है तो फिर मेरे रेडी लेवल क्या है यहाँ पे रेडी है, ठीक है। यानी जब इसका ब्रेकआउट हो जाएगा फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इमीडिएटली एंटर करूँगा, या फिर उसके नीचे अगर ब्रेक होता है तो फिर मैं क्या करूँगा, नीचे की साइड में एंटर करूँगा, ठीक है। एंड उसके बाद उसके बाद हमारे टारगेट तो रेडी है ही यहाँ पे, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा तो देखो क्या हो सकता है यहाँ पे, जब मार्केट यहाँ से नीचे गिरेगा तो इस ट्रेंड लाइन को अगर ब्रेक करता है एंड अगर ट्रेंड लाइन के साथ इस सपोर्ट को भी ब्रेक करता है तो फिर देखो आपका फर्स्ट टारगेट क्या रहेगा, thirty thousand eight ninety nine ninety eight से अगर नीचे गिरेगा तो सीधा ये कहाँ पे आएगा, thirty thousand seven eighty five के आसपास गिरेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जो आपका एनालिसिस है उसको रेडी करके रखना है आपको, ठीक है। मार्केट ओपन होने से पहले, यानी कल अगर आपको ट्रेड करना है तो ये सारी चीज़ें आपके चार्ट के ऊपर आज ही रेडी होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने मार्केट में कुछ देख लिया, ठीक है। सो लाइव मार्केट में भी हम एनालिसिस करते हैं, लेकिन आपको ये चीज़ें ऑलरेडी रेडी करके रखनी, ठीक है। आपके सबसे पहले तो आपको ये five support and five resistance आपको भूलने नहीं है, आपको ये मार्क करके रखनी है, ठीक है। तो इसको आप, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा एंड आपके टारगेट निकलने में आपको आसानी भी होगी, ठीक है। सो उम्मीद है कि आपको ये सेटअप समझ में आया होगा। ये प्राइस एक्शन के based price action based setup है, ठीक है। ये आपको फॉलो करना ही, इससे आपको क्या होगा, लाइव मार्केट में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस समझने में भी बहुत आसानी होगी, ठीक है। तो इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, एक हफ्ते के लिए आप वन वन वीक तक आप इसको ट्राई कर सकते हो किस तरीके से आपको ये काम में आ रहा है, ठीक है। सो उसके बाद आप इसको लाइव मार्केट में कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। सो उम्मीद है कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी। सो इस वीडियो में इतना।